नमस्कार, सामान्य विज्ञान के प्रश्न श्रृंखला में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। ये प्रश्न श्रृंखला आपके आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। वीडियो में आगे चलने से पहले बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आगे की वीडियो भी आपको प्राप्त हो जाए। बेल आइकन को ऑन कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाया करेगा। साथ ही साथ आप चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के पीछे की वीडियो भी देख सकते हैं। शुरू करते हैं पहला प्रश्न। कथन है, कृत्रिम प्रक्षालक कठोर जल में अधिक झाग बना सकते हैं। बिल्कुल आपका राइट है कथन। जैसे आपका अपमार्जक हो गए, साबुन हो गया, डिटर्जेंट हो गया। कारण देख लीजिए, कृत्रिम प्रक्षालक कठोर जल के साथ कैल्शियम और मैग्नीशियम के घुलनशील लवण बनाते हैं, यानी उनके अवक्षेप नहीं बनने देते हैं। तो बिल्कुल आपका कारण सही भी है और कथन के लिए सही व्याख्या कर रहा है, तो आपका यहाँ पे हो जाएगा राइट आंसर ए। अगला है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए और राइट आंसर का चयन करिए। कथन देख लीजिए पहले। पौधों की फास्फोरस आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए रासायनिक उर्वरकों की आवश्यकता होती है, बिल्कुल सही है। और अगला है आपका, एक मीट्रिक टन जैव खाद मुश्किल से दो से तीन किलो फास्फोरस की आपूर्ति करता है। तो बिल्कुल आपका ये भी सही है और कथन की सही व्याख्या कर रहा है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए राइट आंसर। तो पौधों के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, पोटेशियम इन सभी तत्वों की उर्वरक के रूप में आवश्यकता पड़ती है। और एक मीट्रिक मीट्रिक टन जैव खाद से लगभग डेढ़ से तीन किलो तक ही फास्फोरस प्राप्त हो पाता है। अगला है आपका, गेहूँ की खेती के लिए कौन से उर्वरक का प्रयोग करेंगे आप? तो गेहूँ की खेती के लिए नाइट्रोजन का उपयोग प्रमुख रूप से करते हैं। अगला है तत्व जो उर्वरक में नहीं पाया जाता है। तो नत्रजन, क्लोरीन और फास्फोरस ये सभी उर्वरक में पाए जाते हैं। इसके अलावा nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur ये सभी जो है, और कुछ में सोच कुछ कुछ जो है सूक्ष्म पोषक तत्व भी होते हैं, जैसे आपका बोरान हो गया, क्लोरीन हो गया, कॉपर, आयरन, मैंगनीज, मॉलिब्डेनम, जस्ता, ये सभी जो होते हैं उर्वरक में पाए जाते हैं, लेकिन हाइड्रोजन नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है बिल्कुल आप इनको नोट डाउन करते चलेंगे। वीडियो को आप फिर से रिवाइज करके देख लीजिएगा। निम्न में से कौन सही रूप से सुमेलित नहीं है? एक तरफ है आपका पादप पोषक तत्व, दूसरी तरफ है कार्य। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम पौधों के दीर्घ पोषक तत्व है, मैंने बताया आपको। नत्रजन या नाइट्रोजन, ठीक है, नत्रजन यानी नाइट्रोजन होता है, इसको भी आप जानते रहिए। इसकी कमी से पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं, पौधों का वृद्धि विकास रुक जाता है। पौधे फास्फोरस को प्रायः जो है फास्फेट आयन के रूप में ग्रहण करते हैं, जो कि जड़ों के विकास के लिए आवश्यक होता है। पोटेशियम की स्टोमेटा की खुलने और बंद होने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जो पत्तियों में जो रंध्र होते हैं स्टोमेटा, और बोरान पौधों का एक सूक्ष्म पोषक तत्व है। इसकी कमी से चुकंदर में हार्ट राट या फिर सेव में आंतरिक कार्क नामक रोग हो जाता है, यानी ये रोग प्रतिरोधकता की तरह कार्य करता है। तो यहाँ पर चारों ही कथन आपके बिल्कुल सही है। ये प्रश्न आपका जो है विकल्प की दृष्टि से गलत दिया गया था, तो यहाँ पर चारों ही आपके विकल्प सही है, कोई भी विकल्प यहाँ पर सही सुमिलित या गलत वाला नहीं है। अगला आपका है, निम्न में से कौन सा उर्वरक मृदा में सर्वाधिक अम्ल छोड़ता है? तो अमोनियम सल्फेट। मृदा में अम्लता की जो माप होती है पीएच वैल्यू के द्वारा की जाती है। पीएच मान जीरो से लेकर के चौदह तक स्केल होता है, सात पे उदासीन होता है। सात से कम होने पर पीएच का मान विलयन अम्लीय होता है या फिर वह पदार्थ अम्लीय होता है, और सात से ज़्यादा मान होने पर क्षारीय प्रवृत्ति होती है। तो पीएच मूल्य जितना कम होगा मृदा उतनी ही अम्लीय ज़्यादा होती है, इसको आप याद रखेंगे। और पीएच वैल्यू का मान सात से जितना ज़्यादा होगा उतना ही क्षारीय मान ज़्यादा होता है। तो अमोनियम सल्फेट यानी N H four twice S O four, मैं यहाँ पर नाम लिख दे रहा हूँ N H four twice S O four, ये उर्वरक में मृदा में सर्वाधिक अम्ल छोड़ते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर भी हो गया। अगला देख लीजिए, यूरिया है। तो यूरिया जो कि देखते हैं बहुतायत से नाइट्रोजन की पूर्ति करने के लिए खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसका रासायनिक सूत्र होता है N H two C O N H two या फिर N H two twice C O भी आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा राइट आंसर ए, एक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत मात्रा होती है तो लगभग लगभग होता है छियालीस दशमलव सात प्रतिशत या फिर सैंतालीस प्रतिशत, ठीक है, इतना होता है लगभग लगभग फोर्टी सेवन प्रतिशत। अगला है यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है? तो यूरिया में नाइट्रोजन एमाइड के रूप में पाया जाता है, एमाइड यानी एन एच टू, ठीक है, ये हो गया। एन एच टू को जो है एमाइड ग्रुप बोलते हैं, एमाइड समूह बोलते हैं। निम्नलिखित रासायनिक उर्वरकों में से कौन सा बीस डिग्री सेंटीग्रेड पर जल में अपेक्षाकृत अधिक घुलनशील है? तो यूरिया, यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, जो कि 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर यूरिया में जल से अधिक घुलनशील होता है। अगला है कृषि में नाइट्रोजनी उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग, अत्यधिक या अनुपयुक्त उपयोग का क्या प्रभाव हो सकता है? तीन दिए गए हैं कथन यहाँ पर। पहला है नाइट्रोजन यौगिकीकरण सूक्ष्म जीवों या नाइट्रोजन फिक्सिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का मिट्टी में प्रोलिफरेशन या फिर प्रचुरोद्भवन हो जाता है, तो यह आपका गलत है। कम होने लगते हैं, ये बढ़ते नहीं है, प्रचुर मतलब उनकी संख्या बढ़ती नहीं बल्कि घटने लगती है ज़्यादा अगर आप नाइट्रोजन का उपयोग करते हैं तो।
और दूसरा कथन है मिट्टी की अम्लता में बढ़ोतरी हो सकती है, ये आपका कथन सही है। तीसरा है भौम जल ग्राउंड वाटर में नाइट्रेट का निक्षालन या फिर लीचिंग हो सकता है, बिल्कुल आपका ये हो सकता है। दो और तीन आपका राइट आंसर है। इसी वजह से हमारे जो ग्राउंड वाटर है धीरे धीरे ख़राब होते जा रहे हैं, ये धीरे धीरे निक्षेलित होकर के ग्राउंड वाटर तक पहुंच जाते हैं। जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं, तो मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले, नाइट्रेट के रूप में, ठीक है। यूरिया में होता है अमाइड के रूप में, लेकिन जो पौधे होते हैं नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं नाइट्रेट और नाइट्राइट के रूप में करते हैं। इसी रूप में जो पौधे होते हैं नाइट्रोजन को ग्रहण करते हैं। अगला है निम्न में से किसका उपयोग यूरिया उर्वरक के उत्पादन में किया जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग यूरिया उर्वरक के उत्पादन में किया जाता है, इसे कार्बामाइड भी कहा जाता है। अगला है आपका, भारत सरकार में कृषि में नील आलेपित यूरिया, नीम कोटेड यूरिया के उपयोग को क्यों प्रोत्साहित करती है? आपको बताना है राइट आंसर। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा नीम लेप या नीम आलेपित यूरिया मृदा में यूरिया के घुलने की दर को धीमा कर देता है। तो इससे क्या होता है, ये अधिक समय तक विद्यमान रहते हैं, इनकी निक्षेलन की दर भी कम हो जाती है। बी आपका हो जाएगा राइट आंसर। ये श्रृंखला आपके यहीं पर समाप्त होती है। श्रृंखला कैसे लगी, प्रश्न कैसे लगे, वीडियो आप बिल्कुल लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा जिन मित्रों ने भी न किया हो। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में एक नई प्रश्नों की श्रृंखला के साथ।